Hello everyone, so 17th of Feb का daily current affairs आप सबके सामने। तो चलिए पहले topic पे सीधा चलते हैं। वर्ल्ड ऑयल डिमांड एग्जिटेड, कहीं ना कहीं प्री कोविड से जो डिमांड है वो बढ़ गया है as per the OPEC report. तो कहीं ना कहीं ओपेक क्या है इसको लेकर के हम डिस्कस करते हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। आप देख ही सकते हो जो भी न्यूज़ है टाइम्स ऑफ इंडिया का, organisation of the petroleum exporting countries OPEC, ठीक है। इसका फुल फॉर्म, अभी फुल फॉर्म सिर्फ जानने के लिए नहीं बताए थे। ओपेक एक परमानेंट इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, तो परमानेंट है और इंटरगवर्नमेंटल, इंटरगवर्नमेंटल मतलब कि गवर्नमेंट्स जो है वो आपस में आकर के मिलते हैं। ऑर्गेनाइजेशन है ऑफ ऑयल एक्सपोर्टिंग कंट्रीज, वो कंट्रीज जो ऑयल एक्सपोर्ट करती हैं, ठीक है। आप एक्सपेक्ट कर सकते हो इंडिया इसका मेंबर होगा नहीं, ऑयल एक्सपोर्ट कहाँ करते हैं हम। Formation, it was established in 1960 by the 5 founding members. Initially 1960 में फॉर्म करा गया था, 5 फाउंडिंग मेंबर्स थे, ईरान, इराक, कुवैत, सऊदी और वेनेजुएला, ये 5 सदस्य थे। हेडक्वार्टर्स की बात कर ली जाए तो आपको वियना ऑस्ट्रिया में इसका हेडक्वार्टर्स है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ओपेक जो है उसका हेडक्वार्टर्स वियना ऑस्ट्रिया, ठीक है। साथ साथ अभी फिलहाल 13 मेंबर्स हो चुके हैं, जिसमें आपको मिल जाएगा कहीं ना कहीं Algeria, Angola, Congo, Equatorial Guinea, Gabon, Libya, Nigeria और UAE। बाकी आपको इस मैप से भी कवर हो जाएगा, आप वहां से भी देख सकते हो। काफी सारे कंट्रीज जो हैं वो कतर जैसे इक्वाडोर, इन्होंने अपने आप को निकाल भी लिया, तो इस वजह से आपको ये जो मैप है थोड़ा 19-20 हो सकता है। और इसके अलावा कोऑर्डिनेट और यूनिफाई करने की बात करी गई है पेट्रोलियम पॉलिसीज मेंबर कंट्रीज का, और साथ साथ इनका काम है कि प्राइस को स्टेबलाइज करके रखना, बढ़ाना है कि घटाना है वो यही तय करते हैं इंटरनेशनल ऑयल मार्केट्स में, और इसको लेकर के फ्लक्चुएशंस अननेसेसरी ना हो। ओपेक प्लस भी एक बॉडी है, कंफ्यूज मत होइएगा, ओपेक से ही जुड़ा हुआ है। इसमें उसमें 13 थे, इसमें 23 हो गए, 23। और इसके अलावा ये रेगुलर मीट करते हैं किस तरीके से क्रूड ऑयल को बेचा जाएगा वर्ल्ड मार्केट में, इनका भी वही काम है, तो सब वही है घिसे पिटे। 13 ओपेक कंट्रीज जो है उसमें आपको वो तो नजर आएंगे ही, प्लस में क्या है, एजरबाइजान है, बहरीन है, ब्रुनेई है, कजाकिस्तान है, रशिया है, मेक्सिको है, मलेशिया है, साउथ सुडान, सूडान और ओमान। तो ये सारा ओपेक प्लस का पार्ट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, ऑपरेशन दोस्त। तो ये मिंट का आर्टिकल, भारत मेडिसिन और इक्विपमेंट 7 करोड़ तक का अभी तक भेज चुका है टर्की और सीरिया में मदद के लिए। तो कहीं ना कहीं बात इस वैल्यू की नहीं है, बात यह है कि हमारा जो हमेशा से प्रिंसिपल होता है ह्यूमैनिटी का, हम हमेशा से जो दूसरों को लेकर के पहले प्राथमिकता देते हैं, उस चीज को हम यहाँ पे दिखा रहे हैं, किस तरीके से हम दोस्ती निभा रहे हैं अपने मुसीबत में पड़े इस वक्त के दोस्तों का, ठीक है। चलिए, तो ये आप याद ही होगा, टर्की के गाजियांटेप में इधर एपी सेंटर था बेसिकली कहरामनमारस प्रोविंस में, और सीरिया आपके मैप में देख रहे होगे नीचे यहाँ पे, ठीक है।
तो ये ऑपरेशन दोस्त बेसिकली बताई दिए वैसे तो कि जो भी सर्च और रेस्क्यू मिशन चलाया जा रहा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, ताकि सीरिया और टर्की का वो मदद कर सके जब उन्होंने एक मैसिव अर्थक्वेक देखा जहां पे काफ़ी ज़्यादा लोगों की जानें चली गई हैं, काफ़ी घायल हैं, काफ़ी अभी भी फंसे हुए हैं। तो इस वजह से भारत सरकार जो है वो अपने तरफ से जो भी मदद हो पा रहा है वो कर रहे हैं। इसीलिए उन्होंने 3 टीम भी भेजा है एनडीआरएफ का, ठीक है, साथ साथ फील्ड हॉस्पिटल, मटीरियल्स, दवाइयाँ, इक्विपमेंट टर्की और सीरिया। वैसे भी हम फार्मेसी ऑफ the world हैं, तो इस चीज़ का हम हमेशा से कहीं ना कहीं जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करते हैं दूसरों की सहायता करने का, और इस वक्त तो बिल्कुल करना भी है। और नेक्स्ट Topic है Argentina Egypt, इन्होंने इंटरेस्ट दिखाया है तेजस, ये आपके सामने हमारे देश का जाबाज योद्धा तेजस लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, तो उसको परचेस करने की बात करी है। ये हमारा अपना इंडिजेनस है। तो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट प्रोग्राम जो है वो स्टार्ट कब करा गया था? 1984 में भारत सरकार के द्वारा, और इन्होंने एरोनॉटिकल डेवलपमेंटल एजेंसी को स्टैब्लिश किया, तो वो मैनेज कर रहे थे, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। LCA programme 1984, और इसने रिप्लेस किया मिग 21 फाइटर प्लेन्स को, जिसको उड़ता ताबूत भी हम बोलते हैं, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा बार आप देखोगे प्लेन क्रैशेस हो जाते हैं और हमारे काफ़ी ज़्यादा जो उसमें पायलट्स होते हैं वो शहीद हो जाते हैं। फिर आपके सामने यहाँ पे मैन्युफैक्चर इसको कौन करता है, तो state owned Hindustan Aeronautics Limited HAL जो है वो इसको मैन्युफैक्चर करता है। और मिग का पिक आपके सामने यहाँ पे नजर आ रहा होगा, और इनको तो आप पहचान ही रहे होंगे तस्वीर में जो है, अगर आप पहचान रहे हो तो बिल्कुल कमेंट सेक्शन में भी बताइएगा। इसके अलावा फीचर्स की बात कर लेते हैं, तो ये काफ़ी हल्का होगा, काफ़ी छोटा होगा और टेल लेस होगा, ठीक है, टेल लेस मल्टी रोल, काफ़ी इसका यूनिक रोल होगा। सुपरसोनिक है, फाइटर एयरक्राफ्ट अपने क्लास में, और इसको डिजाइन किया गया है कि ये air to air, air to surface और प्रिसीशन गाइडेड, मतलब आपने एक बार लोकेशन ध्यान दे दिया, दाग दिया, बस ये निशाना से चूकने वाला नहीं है। Weapons, air to air refuelling capability भी है इसकी, ठीक है, मतलब हवा से हवा में ही अगर प्लेन है इसको हवा से हवा में ही अगर रिफ्यूअल करना है तो आप कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा मैक्सिमम पेलोड कैपेसिटी 4000 kg तक की मैक्सिमम पेलोड कैपेसिटी है, और मैक्सिमम स्पीड कितना है तो 1.8 मैक है, ठीक है। लगभग लगभग आपको हम बताएं तो 4 बार 2 लगा लीजिए, 2222 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, थोड़ा बहुत बढ़ भी सकता है, घटने वाला तो नहीं है। रेंज ऑफ the aircraft जो है वो लगभग 3000 किलोमीटर है। फिर आप देखोगे नेक्स्ट Topic जो है वो आपके सामने यहाँ पे Ministry of Chemicals and Fertilizers doctor Mansukh Mandaviya inaugurate किए हैं IFFCO का nano urea liquid plants at Aonla and Phulpur in Uttar Pradesh. तो ये क्या इंपॉर्टेंट है अब हमारे लिए कि IFFCO का जो नैनो यूरिया लिक्विड प्लांट्स है इसको लेकर के Ministry of Chemicals and Fertilizers दिखा दिए आपको, ठीक है, वही खबर है। फिर अब लिक्विड नैनो यूरिया है क्या ये, तो यूरिया बेसिकली एक केमिकल नाइट्रोजन फर्टिलाइजर है जो कि व्हाइट इन कलर होता है, देखा होगा शायद आप लोगों ने, जो कि आर्टिफिशियली प्रोवाइड करता है नाइट्रोजन प्लांट्स के लिए बेसिकली एक मेजर न्यूट्रिएंट होता है। और आपको बता दें कि भारतीय सॉइल्स में नाइट्रोजन जो है वो लैक करता है, तो इसीलिए हमें नाइट्रोजन जो है वो एडिशनली ऐड करना पड़ता है, जिसमें यूरिया मेजर रोल प्ले करता है, ठीक है। इसके अलावा आप देखोगे तो कहीं ना कहीं लिक्विड नैनो यूरिया जो है वो एसेंशियली यूरिया ही है, जो कि नैनो पार्टिकल के फॉर्म में होगा, लिक्विड के फॉर्म में ये आपको नजर आएगा। इसके साथ साथ इसका बेनिफिट्स क्या है, आप कहोगे तो यूरिया तो पहले से ही था, तो फिर लिक्विड नैनो यूरिया लाने की क्या जरूरत है? बात सही है क्या? देखते हैं। कॉस्ट जो है, पहला बेनिफिट की कॉस्ट की बात, लिक्विड नैनो यूरिया जो है वो चीपर है यूरिया से, ठीक है, सस्ता है। क्यों सस्ता है वो भी अभी हम देखते हैं। एफिशिएंसी जो है लिक्विड नैनो यूरिया का वो एस हाई है, एस 85 to 90%। Conventional urea का एफिशिएंसी सिर्फ 25% होता है। तो पहली बात तो यही है कि सपोज आपको यूरिया अभी आप 4 बोरी ला रहे हो, ठीक है, तो कहीं ना कहीं अगर वो 100 रुपए का भी है तो 400 रुपए, ठीक है, क्योंकि एफिशिएंसी तो 25% ही है, और ये अगर आपको 100 रुपए में भी मिल रही है तो इसका एफिशिएंसी 90% है, मतलब आपका काम ऑलमोस्ट 100 रुपए में ही वो कर दे रहा है, कहाँ आप 400 लगा रहे हो, ठीक है। तो इस वजह से वो कॉस्ट वाला भी आपको समझ आ गया होगा एफिशिएंसी के पॉइंट से। नेक्स्ट, लिक्विड नैनो यूरिया जो है उसका सेल्फ लाइफ जो है, यानी कि आप उसको रख कितने समय तक के लिए रख सकते हो, वो पूरा लगभग 1 साल का है। और फार्मर्स को परेशान होने की जरूरत नहीं है कि केकिंग हो जाए। अब केकिंग का मतलब कि जो गांव से होंगे बिलोंग करते हैं उनको मालूम होगा कि जब आप यूरिया जैसे खाद को आप मतलब रख देते हो वैसे ही, तो बरसात के मौसम में कैसा है कि वो मॉइस्चर नमी के वजह से सूखने ऐसा लग जाता है, और वो मतलब सूखना तो नहीं एक्चुअली, लेकिन वो केक सा बनने लग जाता है, हल्का सा वो गोला गोला सा बन जाएगा एकदम लड्डू जैसा, और उसके बाद में उसका इस्तेमाल भी नहीं हो सकता, फिर पत्थर जैसा वो हो जाएगा एकदम, आप उसका कुछ भी प्रयोग नहीं कर सकते, क्योंकि यूरिया बेसिकली छिड़काव करा जाता है, तो वो हाथ में आएगा तब तो आप छिड़काव करोगे, अभी वो पत्थर बन जाएगा तो आप क्या फेंकोगे, पत्थर थोड़ी फेंक दोगे। और बेसिकली वो लिक्विड नैनो में आपको एटलीस्ट ये झमेला नहीं रहेगा, क्योंकि वो साल भर तक का है, तो उसमें कुछ मॉइस्चर वगैरह का प्रॉब्लम भी नहीं है। नैनो फॉर्म जो है वो एक टारगेटेड सप्लाई भी देता है न्यूट्रिएंट्स को, कि वो प्रॉपर खेतों में जो टारगेट जिस पे उनको फेंकना है वो जड़ तक जा सके एग्जैक्टली, क्योंकि जड़ पे जाएगा तभी उनको प्रॉपर बेनिफिट होगा, ठीक है, क्योंकि वो डायरेक्ट कंज्यूम नहीं कर पाते हैं। अभी लिक्विड से वो डायरेक्ट पेड़ों में जाएगा, वो डायरेक्ट कंज्यूम कर पाएंगे, लेकिन ऐसे क्या होता था कि खेतों में फेंका जाता था, फिर खेतों से पेड़ों में लिया जाता था, और वो प्रोसेस में उस तरीके से पेड़ों को भी बेनिफिट नहीं होता था। फिर ये रिड्यूस करेगा फर्टिलाइजर सब्सिडी बिल भी भारत सरकार का। कहीं ना कहीं आपको पता होगा कि केंद्र सरकार जो है वो सब्सिडी भी देती है, इसको लेकर के सरकार का जो बिल है ये भी बढ़ जाता है सब्सिडी का, तो ये कम होगा, जिसकी वजह से फिस्कल डेफिसिट कम होगा। इवन फर्टिलाइजर हम बहुत ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं यूक्रेन जैसी कंट्री से, तो हमारा इंपोर्ट भी कम होगा और करंट अकाउंट डेफिसिट भी कम होगा, ठीक है। तो ये थोड़ा इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट से भी हम लिंक कर सकते हैं।
अभी इफ्को की बात कर लेते हैं। इफ्को क्या है, हर तरीके से देखते हैं टॉपिक्स को, कुछ भी छोड़ेंगे नहीं यहाँ पे। यही सबसे बेस्ट पार्ट है इस पूरे इनिशिएटिव का, जो कि हम कंसिस्टेंटली लेके चल रहे हैं, डिस्पाइट थोड़ा हेल्थ इफेक्ट्स था, but yes right now I am back to work. So बस आप सब भी लगे रहिए और अपने पढ़ाई को एकदम बेस्ट तरीके से करते हैं, सक्सेस लेना है। इफ्को एस्टैब्लिश किया गया 1967 में और ये भारत का बिगेस्ट कोऑपरेटिव सोसाइटीज है बेसिकली, जो कि होली ओन्ड है बाय इंडियन कोऑपरेटिव्स। तो इंडियन कोऑपरेटिव्स के द्वारा ओन्ड है ये, इसीलिए इसका फुल फॉर्म भी आप देखोगे तो ये Indian farmers fertiliser cooperative limited है, ठीक है। और इसका ऑब्जेक्टिव है कि ये टाइमली सप्लाई कर सके reliable high quality agricultural inputs और सर्विसेज एनवायरमेंटली सस्टेनेबल मैनर में। एस्टैब्लिश खाली देख लीजिएगा, और ये wholly owned by Indian cooperatives है, ठीक। चलिए, और कोऑपरेटिव सोसाइटीज पॉलिटी का पार्ट 97th constitution amendment act से लाया गया था, है ना, याद है कि नहीं? और डीपीएसपी में भी है, आर्टिकल याद होगा तो मेंशन करिएगा, गांधीयन प्रिंसिपल्स में आता है। चलिए आपको इतना तो बता दिए, 43B है शायद, सही होगा या गलत बता जरूर दीजिएगा। चलिए अभी एक क्वेश्चन आपके लिए हम रखे हैं और ये क्वेश्चन upsc 2020 का है। चलिए मिलकर सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन का फर्स्ट स्टेटमेंट है, और क्वेश्चन से पहले जो हम हमेशा कहते हैं करेक्ट पूछा है या इनकरेक्ट, तो करेक्ट पूछा है तो सुकून की सांस ले सकते हो। अभी यहाँ पे सीधा क्वेश्चन पे आते हैं। केमिकल फर्टिलाइजर्स से जुड़ा हुआ है। At present the retail price of chemical fertilizers is market driven. वो कह रहा है कि फिलहाल के लिए जो रिटेल प्राइस है, हमारे जैसे जो खुदर विक्रेता हैं, जो खुदर खरीदार हैं दरअसल, उनका जो केमिकल फर्टिलाइजर्स उनको दिया जाता है वो मार्केट ड्रिवन है, मार्केट तय करती है, not administered by the government. Market तय करती है और इसको सरकार तय नहीं करती है, ठीक है। अब एग्रीकल्चर कहीं ना कहीं कंकरेंट लिस्ट का पार्ट है, तो आप अगर आप ऑप्शंस को देखोगे तो थोड़ा सा डाउट है, ठीक है, वैसे संभव होने के चांसेस काफी कम है। दूसरा है अमोनिया, जो कि एक इनपुट है यूरिया का, is produced from natural gas, इसको नेचुरल गैस से बनाया जाता है। और तीसरा है कि सल्फर, जो कि एक रॉ मटेरियल है फॉस्फोरिक एसिड फर्टिलाइजर का, एक बाई प्रोडक्ट है ऑयल रिफाइनरीज का। अब यहाँ पर बेसिकली देखिए, ऐसे क्वेश्चंस में अगर आपको आता है तो आता है, नहीं आता तो नहीं आता, वो बात तो है, लेकिन ऐसे स्टेटमेंट्स जो है वो पॉजिटिव है तो आप इसको सही मान सकते हो। यहाँ पे कंप्लीटली नेगेटिव की बात कर रहे हैं, क्योंकि गवर्नमेंट अगर सब्सिडी दे रही है तो गवर्नमेंट प्राइस को रेगुलेट नहीं करेगी क्या? तो गवर्नमेंट प्राइस को तो रेगुलेट करेगी ना। और अगर हम एलिमिनेशन से जाते हैं तो एटलीस्ट हम दो ऑप्शंस को तो एलिमिनेट कर पाएंगे आराम से। अब जब हम दो को एलिमिनेट कर देते हैं तो हम दो में ही अटकते हैं, तो टू तो एनी how correct होगा, और अगर टू करेक्ट है तो हम रिस्क ले सकते हैं दो में से कोई एक का, और ज़्यादातर चांसेस है कि दोनों करेक्ट होता है, और 2 and 3 the right answer. तो इस तरीके से आपको ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट है गवर्नमेंट इंटीग्रेट करता है भाषिनी मिशन कैपेबिलिटीज का यूपीआई इकोसिस्टम के लिए, इकोनॉमिक टाइम्स का न्यूज आपके सामने, ठीक है। तो ये भाषिनी क्या है, ministry of electronics and IT का है। बेसिकली आप देख सकते हो किस तरीके से सबको जोड़ने की बात करी जा रही है, ठीक है। और ये आपके सामने भाषिनी इनिशिएटिव एक वो इनिशिएटिव है जो लोकल लैंग्वेज ट्रांसलेशन मिशन है, जिसका एम है कि ब्रेक करना barrier between various Indian tongues by using available technology. क्या बोल रहा है, माइक्रोसॉफ्ट प्रोजेक्ट एलोरा भी याद रखिएगा, रेयर लैंग्वेजेस को प्रमोट करने से जुड़ा हुआ। भाषिनी क्या कह रहा है, वन ऑफ these initiatives जो कि लोकल लैंग्वेज ट्रांसलेशन मिशन है, ट्रांसलेशन मिशन है, ये प्रमोट नहीं कर रहा, लोकल लैंग्वेज को ट्रांसलेट करने का ये मिशन है जो ब्रेक करता है barrier between various Indian tongues. हो सकता है साउथ के जो भाषा है वो अलग है, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, उड़िया, ठीक है, बंगाली, मराठी, अब वो सारे लैंग्वेजेस जो भी लोकल लैंग्वेजेस हैं, इवन और ज़्यादा लोकल लैंग्वेजेस जो हैं उसको ये ट्रांसलेट करेगा ताकि जो सहूलियत हो सके बात करने में, ट्रांसलेट करने में अवेलेबल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके। और ये गवर्नमेंट प्लेटफॉर्म जो है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग रिसोर्सेज जो अवेलेबल है पब्लिक डोमेन में उनका इस्तेमाल करके इंडियन MSME startups और इंडिविजुअल इनोवेटर्स के लिए पब्लिक डोमेन में रखा गया है। और इससे डेवलपर्स को ऑफर करा जाएगा इंडियंस को इंटरनेट और डिजिटल सर्विसेज उनके नेटिव लैंग्वेजेस में। तो इससे हम स्टार्टअप्स को भी बढ़ावा दे सकते हैं। जरूरी नहीं है कि आपको इंग्लिश ही आना चाहिए, तो आपके पास अगर यूनिक कॉन्सेप्ट है तो ये जो मिशन होगा वो बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो भारत सरकार कहीं ना कहीं वो जो बैरियर है एक लैंग्वेज का, इंग्लिश का, उसको भी वो कम करना चाहती है और हर तरीके से लोगों को आगे ला रही है कि आप आइए और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो इस देश के योगदान जो कि ग्रोथ के तरफ है उसमें अपना साथ निभाते रहिए। और I hope आपको आज का जो भी current affairs का Topic था वो क्लियर हो गया होगा। फिर भी कुछ डाउट रहता है तो आप पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में, और बाकी के फर्दर वीडियोस के लिए जुड़े रहिए वीडियो के साथ में। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, bye bye and take care.